बाइटेक्लोजी, बाइटेक्लोजी means the use of organism or the part of organism और any kind of biological process which is used for benefits of human beings, तब यहाँ पे बहुत सारी procedures होती है, बाइटेक्लोजी यह दिखने में मतलब अभी तक जो students, यह बाइटेक्लोजी कर चुक है, उन students को जो करना चाहते हैं, उनका व्यू यही है कि यहाँ पे research oriented सहरी ची जहाँ पे physics के students कर सकते है, mathematics के students कर सकते हैं, यह chemistry के भी students कर सकते है, botany psychology, many more subjects के students यहाँ पे कर सकते हैं, यह all round field है, लेकिन फिर भी यहाँ पे बहुत सारे dark side में आपको बाताने जा रहा हूँ, बाइटेक्नोलोजी जितनी field दिखती है, उतनी ज्यादा opportunity बिल्कुल नहीं है, यह मैं आभी आपको बताने चाहता हूँ, यह क्यों बताने चाहता हूँ, क्यूंकि यहाँ पे जो expectations से आप आएं, उस पे depend रहते हैं, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया में बाइटेक्नोलोजी करने का future क्या रहेगा, और इस पे आपकी सोच केसे होनी चाहिए बाइटेक्नोलोजी में अगर करना चाहते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही important है, जो students करना चाहते हैं, जो already कर चुके, उनके लिए भी vision oriented यह video होने जा रहा है, जहाँ पे आपको पूरे detail में समझेगा कि बाइटेक्नोलोजी एक्चुली है क्या, और उसको किस तरीके से देखना चाहिए, हमारी eye imaging कैसी होने चाहिए, बाइटेक्नोलोजी की तरफ, तो पूरे detail में जानते बाइटेक्नोलोजी के बार में, नमस्ते दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित, आप सब का मेरी YouTube चानल, तिंग्स बायमित, मैं हर्दिक स्वागत, पुछे पहले के बार में discussion होगा, तो इसके लिए आपको subscribe, pre-test series है, लेकिन कोई भी series आपको pursue करनी है, तो वहाँ पे आपको 10% discount अगर चाहिए, तो हमारा code TBA10 definitely use की, next is PYQ series, PYQ series मतलब previous year question series, यह आपको previous year question series के बार में बताए जाएगा, यह series है jam aspirant, जो 2021 के लिए prepare करना चाहते, seriously exam को दे यहाँ पे पूरे detail में आपको guideline मिल जाए, यहाँ पे various tips, trips कैसे आपको prepare करना है, कौन से subject पे ज्यादा फोकुस करना है, important questions, important topics, chapter, इसके बार में detail में आपको जानकर मिली, PYQ series 22 January से start होने जा रहे है, सुभे 10 बज़े, next step, final lap, time to accelerate with an academic, get set को, इसका मतलब YouTube channel, इसका नाम है Live I IT Jam, जैसे आपको screen पे दिख रहा है, यहाँ पे आपको layout, layout यहाँ पे सारे educator आपको सिखाएंगे, जहाँ पे लगबग 14 educator आपको यहाँ पे पूरे detail में guideline करेंगे, यह बहुती बड़ी opportunity है, बहुती बड़े announcement है, 23 January को यह होने जा रहा है, तो यह भी आप बिल्कुल miss मत है, वो सारी आप attend कीजिए, इसके लिए unacademy आप install कीजिए, और definitely हमारा जो code है, tb810 यह use करना बिल्कुल मत बूलिया, अब biotechnology अगर आप करना चाहते हैं, तो पहले में आपको biotechnology के branches बताता हूँ, मतलब पहले इसके scope के बार में बात करते हैं, बहुत ज्यादा scope है, लेकिन dark side क्यों है, यह आपको उसके बात बताऊंगा, first is blue biotechnology, यह aquatic life से related है, second is white biotechnology, यह industry or enzymes से related है, next is viral biotechnology, यह virus से related है, next, biomedical engineering, यह hospital instrumentation से related है, then bioinformatics, यह research statistics से related है, then genetic engineering, genes of living organisms including humans, then cell biotechnology, यह cell of plant and animals से related है, then green biotechnology, यह agriculture से related है, red biotechnology, यह pharmaceutical industry से related है, then animal biotechnology, यह animal की studies से related है, यहाँ पर mainly subject पर जो study किया जाता है, वो transfer of gene, एक gene से, एक organism से, दूसर और गनिजम तक उसके gene ट्रांसपर किये जा सकते, यह बहुत सारे application के लिए भी यूज होते है, product से बनते, various research studies के लिए भी यूज होता है, तो यहाँ पर आपको various research related statistics चीज़े यहाँ पर सीखन को जैसे bio medical engineering, यह एक bio technology का part है, यहाँ पर as a engineer आप नहीं दे सकते हैं, इसके लिए bio technology का इंजनेरिक, इसका awareness बहुत कम है, लोग engineering नहीं तो बहुत सारे करते हैं, लेकिन bio technological engineering, यह बाइयो medical engineering, इसके कितने लोग करते हैं, तो इसके dark side में पहला point यह है, कि इसका awareness बहुत कम है, ब लिए इसके opportunities भी कम है तो इसके लिए applied field में आपको जाना पड़ता है जैसे pharmaceutical industry में जाना पड़ता है food technology में जाना पड़ता है bio informatics में जाना पड़ता है बहुत सारे अलग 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 इंडस्ट्री में आपको जाना पड़ता है लेकिन यहाँ पर क्या होता है यह फिल भले ही life science है जहाँ पर microbiology कवर होते है यहाँ पर में बात कर रहा हूँ और लगबग microbiology भी यहाँ पर कवर हो जाता है क्योंकि यहाँ पर food industry में आप कर सकते यहाँ जॉब like wine production में इसके application होते देन agriculture में आप कर सकते like golden rice production में इसका यूज होता है देन hepatitis B जैसे vaccination में इसका यूज होता है इसके लिए बायो टेकलोजी को student pharma industry में भी कर सकते लेकिन दिक्कत होती क्या है फार्मा इंडेस्ट्री की बात की जाए तो फार्मा इंडेस्ट्री में B फार्मसी M फार्मसी के student पहले apply करते उसके बाद बायो टेकलोजी student को प्रेफर किया जाता है यहाँ पर वेरियस ऑपरसेटी होने के बात भी आपका नंबर हंड्रेड परसेंट शुरिटी यहाँ पर कर सकते ऐसा नहीं होता और यह क्यूंकि यहाँ पर डिवाइड डिवाइड हुआ हुआ यह फिल्ड है जहाँ पर बायो स्टेज में इसका मतलब क्या और फिर भी student फोकस क्या करते है जब आडमिशन लेते चलो research institute में जाएंगे research institute में जाने के लिए आपको मैं आपको बता देता हूँ सिर्फ B.S.E. का B.S.E. करना पड़ेगा उसके पाद PhD भी करना पड़ेगा जैस लाइक आप डॉक्टर जैस में अगर आपको बहुत स्ट्रॉंग करियर करना है तो आपको बहुत स्टेडी करना पड़ेगा हार्ड है बहुत ही हार्ड है लीस के लिए अगर पहले से patience रखेंगे एक वेल से जाएंगे study deeply होगी तभी आपका future बहुत ही bright है जैसे कि आपको salary अगर 40-50,000 initial level पर मिलना चा time लगता है लेकिन वहां पर आलग है वहां पर आपको लाइसम मिलता है और लाइसमन पर आप ही कर सकते है इसके लिए जैसे pharmacy में बहुत सब्सक्राइक बहुत कर 좀 कर नहीं लेकिन करने में incoming मतलब बहुत सारे लोग कर सकते लेकिन application जो बात आती है job की तो सारे student नहीं कर सकते जिनको core knowledge है वही कर सकते लेकिन यहाँ पर success story भी है इंडियन फार्माश्य इंडेस्ट्री में उनकी company आ गए ऐसा है innovation में बहुत अच्छा है बायो टेकनलोजी लेकिन dedication बहुत ज़्याद लगता है यहाँ ठीक है यह बात इंडिया की हो गए लेकिन foreign countries में क्या opportunity है बहुत सरी opportunity है लेकिन issue क्या scholarship अगर आको मिलती है तो ठीक है with scholarship जा सकते बट with scholarship जाने के बाद भी आपको बाकी के खर्चे तो लग नहीं वाले ठीक है scholarship से जाते बट without scholarship जो student जाना चाहते जो career opportunity वहाँ पर करना चाहते उनके लिए भी funding का issue होता है तो ऐसा है कि हर एक कोई abroad में नहीं जा सकता इसके लिए इंडियन यहाँ पे इंडिया में क्या opportunity है इंडिया नासल स्टेज में और आगे चाहिए government policies क्या change होती है इस पे बहुत सारा dependent है और फिर भी dark side का सबसे important में यह वीडियो बनाने का मक्सद यह है कि यह आपका नजरिया बदलिए यहाँ पे बहुत सारी चीज़े बायो टेकलोजी में नासल स्टेज पे यह आ बायो टेक्नलोजी का करियर की आगे आने वाले सालों में और भी ग्रोथ होगा लेकिन आपको ऐसा नहीं है कि इस फिल्ट से दूसरी फिल्ट में आपको opportunity है तो वही जाना है यह फिल्ट में जितनी जितनी opportunity आपके core फिल्ट से related अगर होता है तो वही job कीजिए बहुत सारे बायो मेडिकल स्टूडेंट मुझे यह पूछते है कि पार्मा इंडेस्ट में जौब है बायो टाउलोजी को स्टूडेंट पूछते है यह आपको आशा करता हूं यह वीडियो आपको बहुत हेल्पूल रहेगा आपकी फ्यूचर डिसाड करने के लिए तो यह वीडियो लाइक कीजिए चानल को सब्सक्राब करना बिल्कुल मत भूलिए और धेर सार लोगों तक ही वीडियो शेर कीजिए तो इस शूड़ो में इतना है मिलते हैं नेक्स शूड़ो में तब तक बी एल्दी बी है